कैफीन वाली ड्रिंक्स को खाली पेट पीने से कई तरह की असुविधाएं हो सकती हैं कैफीन पेट में एसिट को बढ़ा सकता है जिससे जलन और ब्लोटिंग की समस्या हो सकती है सुभह अगर आप खाली पेट चाई पीते हैं तो बढ़ी में कोटिसोल का प्रोडक्शन होने लगता है आईए जानते हैं हेल्थ एक्सपर्ट खाली पेट चाई पीने से मना क्यों करते हैं अधिक चाई या देर राज चाई पीने वालों को नींद की कमी होती है साथ ही आपको चिड़ चिड़ापन और थकान भी महसूस होगी यदि लंबे समय तक ऐसा किया तो स्लीपिंग डिसोनर्डर हो सकता है चाई से शरीर में पानी की कमी होने लगती है दिहाइडरेशन की वजह बन सकता है खासकर सुबह में जब आपका शरीर पहले से ही कई घंटों तक पानी नहीं होने से डिहाइडरेट होता है हडियों को कमजोर करता है चाई ऐसे लोग जो हर दिन सुबह खाली पेट चाई या कॉफी पीते हैं तो इससे हड़ियां और जोडों में दर्द शुरू होता है जिसकी वजह से हड़ियां कमजोर हो जाती है चाई से एसिडिटी भी होता है खाली पेट चाई पीने से पेट में गैस की समस्या आने लगती है जिसकी वजह से भूख नहीं लगती है इसलिए सुबह खाली पेट चाय बिलकुल भी नहीं पीनी चाहिए चाय से पोशन की कमी यदि आप हर दिन खाली पेट चाय पीते हैं तो इससे आपकी बॉडी में पोशक तत्व की कमी भी हो सकती है जिससे आपको भूख कम लग सकती है चाय दांत के लिए भी नुकसान दायक है यदि आप खाली पेट पीने के शौकीन है तो यह सीधा आपके शरीर और दांत के लिए नुकसान दायक साबित होता है खाली पेट चाय पीने से दांत के एनामेल खराब हो जाता है जिसकी वजह से मसूडों में सूजन की दिक्कत शुरू हो जाती है सुबह खाली पेट चाय पीने से दाथ को काफी नुकसान पहुँचता है इसलिए चाय पीने से पहले कुछ हलका फुलका जरूर खाएं बिसकेट, नमकीन या फिर पानी पीकर भी चाय पीना स्वास्थे के लिए अच्छा रहता है